एनिमल की छपड़फार कमाई से मेकस हुए खुश इस दिन होगा भफ़े पाटी कायोजन निदेशक संदेप्रेटी वांगा की एनिमल ने बॉक्स ओफिस पर कमाई के कई रिकॉर्ड अब तक अपने नाम कर लिये हैं रन्वीर कपूर की ये फिल्म ने ना किवल इस साल के बलकि ये बॉलिवुड की अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई है तीन घंटे तीस मेंट लंबी होने OCBFC की ए सर्टिफिट मिलने की बाउजूती फिल्म अब तक भी दमदार कलेक्शन कर रही है एक महीने पहले एक दिसंबर को रिलीज हुई इस फिल्म ने अब तक 586 करोड से अधिक का बिजनस कर लिया है फिल्म में अनील कपू, रश्मी कमंदाना, बॉबी देवल, तिप्टी डिमरी के अभीनाई की भी काफी तारिफ हो रही है फिल्म को मिले अपार सफलता से खुश मेकर्ज ने अब इसका जश्मनानी की तयारी शुरू कर दी है मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक एनिमल की टीम शनिवार यानी 6 जनवरी को मुंबई में एक पाइटी आयोजित करने वाली है जानकारी की मुताबिक भववपार्टी बांदरा में होने वाली है फिल्म के कलाकारों और टीम एनिमल के साथ इंडस्ट्री के कुछ बड़े नामों के इस उत्सव में शामिल होने की उमीर है इस फिल्म के बारे में बात करें तो ये एक बाप बेटे की कहानी है जिसमें एक्शन से लेकर एमोशन तक दिखाया गया है फिल्म का निर्मान टी सीरीज द्वारा किया गया है शारुखान की जवान के बाद दोजा तेस की सबसादा कमाई करने वाली एनिमल ये दूसरी फिल्म बन गई है बरहाल आपका इस पूरी खबर पर क्या कहना है कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें जरूर दे